देखे बिलकुल आज मुख्यमंत्री मनोहरलाल की तरफ से प्री बजट को लेकर के चर्चा की जाएगी जो की सुभा ग्यारा बजे चंडीगड हरियाना निवास में शुरू होगी तमाम मंत्री इस बैठक के ँंदर मौजूद रहने वाले हैं जो बजट सुझावों को लेकर के अपने विभागों के जो वरिष्ट अदिकारी है सिक्षा, स्वास्ते, रोजगार और इसके लावा अन्य जो चीजे हैं उनको लेकरके बजट जो है वो आगे बढ़ाया जाए किसानी को जो बजट है वो आगे बढ़ाया जाए इसको लेकरके आज पूरा दिन भर यह चर्चा जो है सुभा ग्यारा बजे से लेकरके 4 बजे त तो हमारे साथ हरिजाणा के कैबिनेट मंत्री हैं कवरपाल गुजर उनसे भी जानेंगे कि इस बैठक के अंदर क्या कुछ चर्चा वो करने वाले हो क्या कुछ सुझाव अगर हम देंगे शिक्षा सबसे पहली बात होती है जब भी हम बजट को लेकर करके चर्चा करते हो सब्सक्राइब कले और नियुकल लिए शुमात्स्तुकर देख पर्याष करな hold के सब्सक्राइए शुक्त प्रियास के सावी विधायों के बारे में और वैपारी वरा दे इस जो व्यक्ती को फ्रभावित होते हैं ईब tsubis सभी लेकिन किस प्रकार से प्रगती हो सकती है और उन स्ब लोगों के सुझाविक मैंने मुख्यमंतरी जी तो आज मंत्रियों के साथ वाने मुख्यमंतरी जी की मेठा गए और अब की बार आप nutrient लासे संथा उसमें भी उन्होंने सभी विदायकों को वी इस बात के लिए कहा था कि आपके मन में कुछ भी है जो आप कराना चाहते हैं क्योंकि जब बजट परस्तुत हो जाता है उसके बाद जब आप डिमांड रखते हैं तो उसके बाद उसको पूरा करना काफी मुस्किल क होता है क्योंकि बजट तो बन जाता है तर तक तो इसलिए उन्होंने सभी विदायकों से भी कहा था कि अगर आपके पास कुछ उजाव हैं तो आप पहले सुजाव दें ताकि बजट बनाते समयम उसका ध्यान रखके उसको आगे लेके मैं समयता हूँ आज तक साइद किसी के आसपास है तो मैं मुख्यमंत्री से निवेदन करूंगा कि आने वड़े साहल में कोई भी स्कूल ऐसा ना रहे कि इसकी विल्डिंग कोई भी ख्राब हो तो अगर उपरानी बिल्डिंग होगी तो उसकी जांच करने के बाद और उनकी वह बिल्डिंग का एक आने वड़ देखरेक्षा चाहिए उसका रास्ता है चाहिए चारदुवारी है चाहिए पीड़ेगा पणी है चाहिए इस प्रकार की साथ जम निस्चित की है उसकी ब्यूटिफिकेशन है तो अगर उसमें कहीं भी जूरत है तो उसमें एक रुपे से लेकर पच्छीस लाख रुपया सब्सक्राइब करते हैं तो अभी तक हमने उसका 26 ब्लॉक पूरे रियाने के 26 ब्लॉक ड्यूल डेक्स के लिए और 22 ब्लॉक हमने और प्सक्राइब करें सब्सक्राइब करेंगे लेकिन इसके लावा नेक टार्गेट रख्या कि जितने भी समसान काटा तो एक तो ग्रीन भी होगी गौओं को भी उसका फैदा होगा क्योंकि जब भी वहां जाते हैं तो कहीं चाया नीच थी तो सब लोग प्रेसान भी उत्ते हैं तो दुन्हों चीज़ों पैदा होगा उसका लाब हो जाएगा और हमारी ग्रीन भी बढ़ेगी प्रयावरण पे सब्सक्राइब होगा तो उसका एक टार्गेट हमने रख्या है तीसरा हम जो रेलेवे हैं उसके साथ भी बात्चीत करें के मुए पहले भी साइन करना चाहते हैं हमारी बात्चीत चल नहीं और मुझे पूरी उमीद है कि आने वले कुछ दिनों में सैद मारा ये बात्चीत करते हैं है तो हम यह चाहत है कि इतने तरि लगाएग हैं तो अब कहीं ना कहीं इसी तो इसे बहुत से जो काम है जो हमने शुरू किये तो उसके लिए हम चाहेंगे कि कुछ बजेट हमारा थोड़ा बड़े फोरेश्ट तूरिजम के लिए भी हम उसमें काफी काम करना चाहते हैं उसमें भी इसी के साथ मुख्यमंत्री के तरब से यह भी प्रयास किया गया है बजट सो जाब तो लही रहे हैं आठ कमेटियां भी बनाई जाएंगी बीच में अवकाश भी दिया गया है ताकि सभी विधायक पूरे अध्यन के साथ जो है वापस आए और फिर बजट पर एक विस्तरित और सार्थक चर्चा हो दिकि हर बार एक बात होती थी कि जैसे माल विध मंत्री परस्तुत कर दिया और अगले दर उसमें बहुत शुरू जती थी तो ज्यादा तर जो मैंबर सही बान है उनका एक बात रहती थी थी कि देखी इतनी देर में ने सारे बिट का द्यानी किया अ हम सब के सब प्रदेश के लिए चुने गई हैं तो अगर कोई इस प्रकार का अच्छा सुजाव अच्छा कुछ करने का है तो सुजाव दें तुसरकार करेगी शुक्रिया बात करने के लिए जी झाल